हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम लोग देखें कि ternary operator क्या होता है। ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये आपके एग्ज़ाम के लिए, और ये आपके C लैंग्वेज में ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है ternary operator. तो आज इसको हम लोग समझते हैं और पूरे practical भी करके देखेंगे, एक एक पार्ट को समझेंगे। तो अगर वीडियो पर नहीं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कंडीशनल या ternary operator होता क्या है। तो conditional operator in a is a ternary operator. Conditional operator जो मेरा होता है वही मेरे ternary operator होता है, जो कि आप यहाँ से इसको देख सकते हैं, which requires three expression as operands. इसमें हमारा थ्री एक्सप्रेशन का यूज होता है, जैसे कि आप यहाँ से इसको देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका दिया हुआ है three expression, test expression, test expression. यहाँ पे हमारा कंडीशन चेक होगा, कोई भी कंडीशन रहेगा, या तो हम इसको कंडीशन एक्सप्रेशन कर सकते हैं या तो हम इसको टेस्ट एक्सप्रेशन कर सकते हैं। और यहाँ पे मेरा एक्सप्रेशन वन और एक्सप्रेशन टू रहेगा, जो कि मेरे इसमें टू ऑपरेंट्स का यूज होगा। तो आपको यहाँ पे टेस्ट एक्सप्रेशन में आपको यहाँ पे टू ऑपरेंट्स का यूज करना है। यहाँ पे वन ऑपरेंट हो जाएगा, यहाँ पे दूसरा ऑपरेंट हो जाएगा। तो यही मेरा एक्सप्रेशन वन और एक्सप्रेशन टू हो जाएगा। तो जस्ट लाइक हम फॉर example में देखते हैं, यहाँ पे टू मेरे ऑपरेंट्स हैं ए और बी। यहाँ पे ये कंडीशन है जो कि ए ग्रेटर देन बी, ये मेरे टेस्ट एक्सप्रेशन है। यहाँ पे एक्सप्रेशन वन जो कि ये ए ऑपरेंट है, ये एक्सप्रेशन बी, यहाँ पे मेरे ये हो गए। और यहाँ पे देखिए कॉलन दिया है, तो यहाँ पे इसका कॉलन दिखा दिया है। तो आप यहाँ से इसको समझ सकते हैं। यहाँ पे हम नोट में कुछ लिख के लेकर आए हैं जो कि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यही लिखा हुआ है, हमने पहले आपको भी बता दिया हूँ क्या लिखा है। तो आप यहाँ से इसको देख सकते हैं, लिखा हुआ है यही कि इट इज अ, क्या लिखा हुआ है इसको हम थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। It is a, it is use to operand, it is used to two operands. इसमें टू ऑपरेंट्स का यूज हुआ है, जैसे कि ए और बी, ये मेरे टू ऑपरेंट्स ही हैं, इसमें कोई अलग ऑपरेंट्स नहीं आया है। जस्ट लाइक ए ऑपरेंट्स में हम ट्वेल्व रखे हैं और दूसरे में जो कि मेरा बी नाम का है ये वेरिएबल, इसमें हम नाइन रखे हैं। यहाँ पे रिजल्ट में हम क्या लिखेंगे, ए ग्रेटर देन बी और क्वेश्चन मार्क। यहाँ पे वही है जो कि मेरा सिंटैक्स था यही वाला, वही सेम यहीं पे भी है, ए और कॉलन बी। यहाँ पे मेरा सेमी कॉलम लग जाएगा, जो कि सेमी कॉलम लास्ट में लगाना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे हम इसको कन्वर्ट करके देखते हैं, अगर हम इसको ए ग्रेटर देन बी को हम रखें यहाँ पे, ए ग्रेटर देन बी, इसका वैल्यू यहाँ पे बारह रख दीजिए, ठीक, और बी की वैल्यू यहाँ पे नाइन है तो यहाँ पे नाइन रख दीजिए। इसमें से हमारा कौन सा बड़ा है, ट्वेल्व है, तो हमारा एक्सप्रेशन ये वन ट्रू होगा, तो जो ट्रू होगा वही मेरा ट्रू ऑपरेंट्स में ये जाएगा, वो रन करेगा। तो ये मेरा बारह इसमें हो जाएगा, कॉलन नाइन इसमें आ जाएगा, जो कि ये मेरे ए ऑपरेंट्स इसमें ये वाला सही है और यही मेरा रन करेगा। जो मेरा कंडीशन ट्रू होगा उसी को रन करेगा, जो कि मेरा कंडीशन बारह ये बड़ा है नाइन से, तो ये कंडीशन ए इसमें ट्रू करेगा, इसमें ये रन करेगा, जो कि A greater than B question mark. आप यहाँ से इसको देख सकते हैं, सेम वही है। प्रिंटअप में हम लिखेंगे ए इज ग्रेटर देन, अगर मेरा ए सही है, ट्रू कंडीशन है, तो यहाँ पे ए इज ग्रेटर देन हो जाएगा। फिर यहाँ पे कॉलन लगाएंगे, प्रिंटअप हम लोग लिखेंगे बी इज ग्रेटर देन, अगर ये मेरा ऐसे रहता इस टाइप से तो ये मेरा बी बड़ा हो जाता, तो ये कंडीशन ट्रू होता। अभी तो मेरा ये कंडीशन ट्रू है, इसलिए मेरा यही, यही मेरा ये ट्रू होगा और यही रन करेगा। और यहाँ पे हम लास्ट में सेमी कॉलम लगा देंगे, जो कि हम लास्ट वाले प्रिंटअप में ही हम सेमी कॉलम लगाते हैं, ये मेरे ध्यान देने की बात है। और हम जो फर्स्ट वाला प्रिंटअप है इस बीच में हम कॉलन लगाते हैं, ना कि सेमी कॉलम। इसमें हम लोग कॉलन लगाते हैं और लास्ट में हम लोग सेमी कॉलम लगाते हैं। तो आप यहाँ से इसको देख सकते हैं। तो हम लोग कुछ थ्योरी देखते हुए भी हम कुछ practical कर लेते हैं। तो चलिए हम लोग practical करके देखते हैं इसका ternary operator का यूज कैसे करें। तो चलिए हम लोग इस practical को करके देखते हैं। इस practical में हम सबसे पहले आपको यहाँ पे हेडर फाइल लिख देते हैं, जो कि इंक्लूड स्टूडियो डॉट एच नाम का होता है। Include, include studio, studio dot H, ठीक, ये मेरा लाइब्रेरी है। और यहाँ पे हम इंट मेन लिख देंगे, इंट मेन। आप यहाँ से इसको समझ सकते हैं, ये मेरा फंक्शन है, ठीक। और यहाँ पे हम करली ब्रैकेट लगा लेते हैं, जो कि इसी में मेरा कोड एग्जीक्यूट होगा। और यहाँ पे हम उसी प्रोग्राम को करेंगे जो कि हम थ्योरी में देखे थे, और वही हम example लेंगे। जैसे कि आप इंट ए ले लीजिए, इंट ए और कॉमा बी, हम ए और बी को इसमें एग्जीक्यूट कराएंगे। और एक लास्ट में हम मैक्स ले लेते हैं, इसका भी मेरा यूज होगा, अभी देखिएगा इसका क्या यूज होगा, मैक्स, ठीक। यहाँ पे सेमी कॉलम लगा दीजिए। फिर प्रिंटअप कराइए, जो कि इस नंबर को इंट ए और बी को यहाँ पे नंबर को इंटर तो कराना ही पड़ेगा, इंटर, इंटर द Number, enter the number, number of A and B. आप यहाँ से इसको देख सकते हैं, ए और बी को नंबर को हमको इंटर कराना है। इसको हम लोग स्कैनअप भी करा लेते हैं, जो कि इसको स्कैनअप कराना बहुत इंपॉर्टेंट है। मॉडुलस डी, फिर मॉडुलस डी बी के लिए, और आप इसको यहाँ पे करेंगे कॉमा और एंड परसेंट लगाएंगे। यहाँ पे ए को कॉल कर देंगे, कॉमा एंड लगाएंगे, बी को कॉल कर देंगे। ये तो मेरा कंपलसरी है, आप इतना जानते ही होंगे। फिर हम लोग एक मैक्स, जो कि मैक्स हम लोग बनाए हैं वेरिएबल, मैक्स में वही फार्मूला को हम लोग रख देंगे जो कि यहाँ पे मेरा था, max equals to A greater than B, यही तो, तो मेरा, मेरा था, ए ग्रेटर देन बी, और यहाँ पे मेरा यहाँ पे क्वेश्चन मार्क था। और फिर हम लोग का क्या था, ए कॉलन बी, फिर हम लोग का सेमी कॉलम था, जो कि हम लोग यहाँ पे एक एक्स्ट्रा लगा देते हैं। अगर मेरा कोई वैल्यू सेम हो तो हम उसके लिए इक्वल्स टू लगा देते हैं। ये मेरा इक्वल्स टू में भी कोड एग्जीक्यूट करेगा। ठीक, अब हम इसी को प्रिंटफ कराते हैं। प्रिंटफ, ये मेरा फार्मूला बनकर तैयार हो गया। प्रिंटफ आंसर में क्या आएगा, answer, answer, answer is equals to, यहाँ पे आप मॉडुलस डी और मैक्स को आप यहाँ से मॉडुलस डी और मैक्स को आप यहाँ से इसको कॉल कर देंगे। ठीक, और यहाँ से आप सेमी कॉलम लगा, लगा दीजिए। यहाँ पे देखिए अगर कोई भी आप दो नंबर देंगे तो इसमें से कौन सा ये कोड एग्जीक्यूट करेगा। ये मेरा बड़ा होना चाहिए तो मेरा कोड ए एग्जीक्यूट होना चाहिए, तो आप इसको कोड को एग्जीक्यूट कराकर रन कराइए। तो यहाँ पे मेरा कुछ यहाँ पे कॉमा नहीं लगाया तो ठीक है, यहाँ पे कॉमा लग गया। फिर इसको रन कराइए तो आपको यहाँ पे इंटर ए और बी को नंबर देना है, थ्री ए के लिए हो गया, फोर बी के लिए हो गया। तो आप यहाँ से इसको देखेंगे मेरा आंसर इज फोर, क्योंकि ये मेरा बड़ा है थ्री से। तो आप इसको देख सकते हैं थ्री से बड़ा है मेरा फोर, जो कि मेरा बी की वैल्यू है, बी इसमें एग्जीक्यूट हो रहा है। और इसमें बी मेरा इसलिए एग्जीक्यूट हो रहा है क्योंकि ये बड़ा वैल्यू है, इसीलिए ये एग्जीक्यूट हो रहा है। तो आप इसको देख सकते हैं। अगर हम फिर इसको कोड को एग्जीक्यूट कराएं, रन कराएं, फाइव सिक्स हम लोग ले लेते हैं और फाइव ले लेते हैं। ठीक, अब हम लोग इसको इंटर कराएंगे तो यहाँ पे देखिए मेरा बड़ा कौन सा है, तो बड़ा सिक्स है। जो मेरा बड़ा होगा वही कोड एग्जीक्यूट करेगा। इसमें मेरा सिक्स वैल्यू दे रहा है, तो इस कोड को आप देख सकते हैं ये कोड बिल्कुल सही है। जो भी वैल्यू बड़ी है उसको ही ये एग्जीक्यूट कर रहा है। उसमें मेरे बी की वैल्यू को एग्जीक्यूट कर रहा था, इसमें मेरे ए की वैल्यू को एग्जीक्यूट कर रहा था, जो कि ए की वैल्यू सिक्स है और लास्ट में आंसर मेरा सिक्स आया है। तो आप इसको चेक कर सकते हैं, इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.